दोस्तों मृत्यू को परम सत्य कहा जाता है लेकिन मृत्यू से जुड़े कई सवाल ऐसे हैं जिनका सत्य कभी भी कोई नहीं जान पाया इन सवालों में जो सवाल सामिल है वो यह है कि मृत्यू के कितने दिन बात तक आत्मा पृत्वी पर रहती है लेकिन ये बात आपको बता दें कि इन सवालों के बिल्कुल सटीक जवाब केवल भगवान के पास ही है दोस्तों हमें जो ज्ञान हमारे पवित्र धार्मी गरन देते हैं उनी गरन्तों के अनुसार हम आपको इन सवालों के जवाब बता रहे हैं तो चलिए सुरू करते हैं। उपनिशद के अनुशार जिसे मनुश्य मृत्यू कहते हैं, वो मातर सरीर का अंत होता है। उस सरीर का अंत जो की पांच तत्व यानि पंच महाभूत से मिलकर बना होता है। जिन में पृत्वी, जल, अगनी, वायू और आकास सामिल है। उपनिशद में ये भी लिखा है कि मृत्व के बाद आत्मा प्रमात्मा की सरण में चली जाती है। और वो आत्मा जो निस्पाप होती है, वह इस्वर की सरण में रहती है। वहीं दूसरी और वो आत्माईं जिन्होंने अपनी जिन्दगी में घोर पाप किये होते हैं, अपन कि दुनिया का भी जिक्र किया गया है जहां पर आत्माओं को संग्रक्षित रखा जाता है यह महज माननेता है या फिर सक्त्य इसका पुपता सभूत तो कोई भी व्यक्ति नहीं दे पाया है दोस्तों अब बात करते हैं उंदु धर्म के पवित्रग्रंत गीता की अपने उप समय पर अपने वस्तरों को बदलती रहती है दोस्तों यहां हमने आपको उपनिशद और गीता के बारे में बताया अब बात करते हैं गरुण पुरान की आप सभी को बता दे कि इस पुरान में उलेक किया गया है कि मरने के बाद आत्मा के साथ क्या वेवार होता है वह उसके कर्मों के उपर निर्बर करता है जब आत्मा सरी छोड़ती है या फिर त्यागती है तो यम के दूद उसे लेने आते हैं और यहां यमदूद उसके कर्मों के अनुसार उसे सजा देते हैं उस दोरान 24 घंटों के बीच आत्मा उन यमदूतों के बीच रहती है इन 24 घंटों के अंदर यम्दूत उस आत्मा को, उसके कर्मों का वेव्रा देते हैं, उस आत्मा को 13 दिन तक उसी घर में छोड़ दिया जाता है, जहां उसने अपने सरील को त्यागा था, 13 दिनों तक आत्मा अपने अपनों के बीच ही रहती है, और फिर तेमाम अंतिम रस میں पुरी हो जाने के बाल को यमलोग वापस चली जाती है, अब आप सभी ये सोच रही होंगे कि यमलोग पहुच कर उस आत्मा क्या होता है। दोस्तो आप सभी को बता दें कि गरुन पुराण में लिखा गया है कि आत्मा को यम लोग पहुझकर तीन अलग मार्ग मिलते हैं जिसमें अर्ची मार्ग, धूम मार्ग और उत्पत्ती यानि बिनास मार्ग सामिल हैं गरुन पुराण और सिव पुराण में उन संकेतों के बारे में भी लिखा गया है जो मृत्यू से पहले किसी भी मनुष्य को इस वर द्वारा मिलते हैं अगर आप सभी इन संकेतों के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें comment box में comment करके जरूर बताएं अगली आने वाली वीडियो में इन सबी बातों के जवाब बताए जाएंगे अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, तो वीडियो को like करें और ज़्यादा ते ज़्यादा शेयर करें और साथी हमारे चैनल को subscribe करें